हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल वी डबल आई सी में और मैं अमित कुमार सोनी हार्दिक हार्दिक अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। दोस्तों, बहुत अच्छी खुशखबरी निकल करके आ रही है, एक बड़ी खबर है जो कि निश्चित रूप से आपके आने वाले शिक्षक भर्ती में बहुत ही प्रॉफिटेबल और बहुत ही महत्वपूर्ण साबित हो सकती है। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको इसके पहले के वीडियो में बताया था कि छत्तीसगढ़ में 14,580 शिक्षकों के पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया पूरी कर ली गई है और वहां पर ज्वाइनिंग भी दे दी गई है। तो दोस्तों, अब इसमें कई सारे ऐसे नियम हैं जो कि हमारे यहाँ पर जो डीपीआई है, लोक शिक्षण संचालनालय है, उसमें मान्य नहीं किए जा रहे हैं, लेकिन यहाँ पर छत्तीसगढ़ की जो लोक शिक्षण संचालनालय है उसकी रूल बुक के हिसाब से मान्य कर लिए गए हैं। और दोस्तों, इसके संबंध में जो मैं बात करने जा रहा हूं वो है डबल डिग्री की। एक तो दोस्तों, यदि किसी व्यक्ति ने एक ही सत्र में एक डिग्री की है और डिप्लोमा भी साथ में किया है तो उसके लिए मान्यता संबंधी नियम है, काफ़ी गाइडलाइंस हैं जो कि यूजीसी और माध्यमिक शिक्षा मंडल के द्वारा दी गई हैं। तो दोस्तों, बहुत ही बड़ी खुशखबरी निकल कर के सामने आ रही है, वो मैं आपको बताऊंगा कि जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं कि ये छत्तीसगढ़ का लोक शिक्षण संचालनालय का रूल बुक का पूरा लेटर का प्रोफार्मा है और इसमें काफ़ी कुछ बातें बताई गई हैं एलिजिबिलिटी के संबंध में, योग्यता के संबंध में। तो दोस्तों, आइए देखते हैं कि इन्होंने एक डिग्री और एक डिप्लोमा जिसे कि एक ही सत्र में किया गया है, क्या कहा है। तो दोस्तों, देख सकते हैं आप। देखिए दोस्तों, ये छत्तीसगढ़ की 14,500 पदों की भर्ती की एलिजिबिलिटी के रूल्स दिए हुए हैं और इन रूल्स में ही यूजीसी और माध्यमिक शिक्षा मंडल की गाइडलाइंस भी है। साथ ही साथ में एक ही डिग्री और एक ही सत्र में डिप्लोमा कुछ विश्वविद्यालयों ने भी मान्य किया है, तो उसके बारे में भी जानकारी है। तो आइए दोस्तों, थोड़ा सा और हम इसके इंटरनल नियम के बारे में चलते हैं, जिससे कि आप लोगों को आगे आने वाले समय में फायदा होगा। देखिए दोस्तों, इसमें एक नियम है कि यूजीसी द्वारा एक साथ एक डिग्री एवं एक डिप्लोमा करने के संबंध में कोई प्रावधान जारी नहीं किए गए हैं। इग्नू द्वारा एक डिग्री एवं एक डिप्लोमा को मान्य किया गया है। कुछ विश्वविद्यालयों द्वारा भी एक डिग्री एवं एक डिप्लोमा को मान्य किया गया है। छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल ने भी इस संबंध में कहा है कि इस प्रकार के कोई निर्देश जारी नहीं है और इन स्थितियों में अभ्यर्थी यदि एक साथ एक डिग्री और एक डिप्लोमा एक ही सत्र में उत्तीर्ण किया है तो उसे अपात्र नहीं किया जाना चाहिए। तो दोस्तों, बिल्कुल निश्चित हो चुका है कि यूजीसी द्वारा इस प्रकार की किसी भी प्रकार का कोई वक्तव्य नहीं कहा गया है, ना ही लिखित में ऐसा कोई नियम बनाया गया है कि एक ही साथ में एक डिग्री और एक डिप्लोमा को मान्य नहीं किया जाएगा। तो ये नियम ना होने की वजह से माध्यमिक शिक्षा मंडल ने भी इसका सपोर्ट किया है और जो अभ्यर्थी थे उनको मान्यता दी गई है शिक्षक भर्ती में। और दोस्तों, हमारे यहाँ यदि वेरिफिकेशन इस प्रकार का कोई बाहर होता है तो इसके रेफरेंस को लगा करके एक एप्लीकेशन के साथ में डीपीआई को बताया जा सकता है, उनको कन्विंस किया जा सकता है। तो दोस्तों बहुत ही अच्छे परिणाम इसके सामने आ सकते हैं कि जो बाहर हो रहे हैं या जो होल्ड पर रखे गए हैं तो उनको वापस अंदर लेने के चांस बनते हैं, उनके सिलेक्शन के चांस बनते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, और भी लेटेस्ट अपडेट आएगी तो मैं आप लोगों को समय समय पर उपलब्ध कराता रहूंगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें दोस्तों, बेल आइकॉन पर प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, शेयर करें वीडियो को और पसंद आता है तो लाइक करें। धन्यवाद, जय हिंद।